हेलो ऑल ऑफ यू, इस class में हम वो questions करेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट questions करेंगे, तो इस class को अच्छे से देखिएगा ताकि फिर प्रॉब्लम ना हो। ओके, तो क्वेश्चन है कि without actual division prove that ये जो polynomial लिखा हुआ है टू एक्स फोर माइनस ये is exactly divisible by x square minus three x plus two. ठीक है, क्या कहा कि एग्जैक्टली डिविजिबल है इससे। ओके, तो एग्जैक्टली डिविजिबल इससे है, ये क्वाड्रेटिक में है। ठीक है, अगर देखिए लेट कर लिया हमने पी एक्स जो है ये polynomial है और जी एक्स क्या है, ये polynomial है। तो जरा जी एक्स को और सॉल्व करते हैं। आप लोग सबने स्प्लिटिंग, मिडिल टर्म स्प्लिटिंग सीखा है कि इस मिडिल टर्म को स्प्लिट करें। ठीक है, तो दो ऐसे नंबर बताने हैं जिसको मल्टीप्लाई करने पे हमें टू एक्स स्क्वायर मिले और जिसको प्लस टू एक्स स्क्वायर मिले और जिसको ऐड करने पे क्या मिले, माइनस थ्री एक्स मिले। ठीक है, तो इसको क्या करेंगे सॉल्व करने के लिए, मिडिल टर्म स्प्लिट कीजिए, यानी एक्स स्क्वायर यहाँ पे हमें क्या आ जाए टू एक्स स्क्वायर, और यानी हमें अगर मैं ले लेता हूँ माइनस एक्स और minus two x plus two, ठीक है, तो देखिए माइनस एक्स और माइनस टू एक्स है, तो माइनस इंटू माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, यानी कि minus x into minus two x क्या हो जाएगा, प्लस टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और माइनस प्लस माइनस और माइनस थ्री एक्स हो जाएगा ये, यानी कि ऐड करने पे माइनस थ्री एक्स आ गया और ऐड मल्टीप्लाई करने पे क्या आ गया, टू एक्स स्क्वायर आ गया। बस उसको सॉल्व कर दीजिए वहाँ से, तो क्या मिल जाएगा, वहाँ से कॉमन एक्स ले लेंगे, तो एक्स कॉमन ले लेंगे तो मिलेगा एक्स माइनस वन, यहाँ पे माइनस टू कॉमन ले लेते हैं तो क्या बच जाएगा, minus two x minus one यहाँ पे बच जाएगा, और इज इक्वल टू, अब बताइए अब क्या कॉमन ले सकते हैं, एक्स माइनस वन वाला टर्म कॉमन ले सकते हैं, यानी एक्स माइनस वन कॉमन ले लेंगे तो यहाँ क्या बच जाएगा, एक्स बच जाएगा, और यहाँ क्या बच जाएगा, माइनस टू बच जाएगा, यानी कि हमें मिल गया x minus one x minus two. ठीक है, और हमें प्रूव करना है कि ये जो है ये एग्जैक्टली डिविजिबल है इससे, यानी कि कभी भी ये टर्म जो हो, ये टर्म जो होगा, ये polynomial जो होगा पी एक्स, अगर एग्जैक्टली डिविजिबल होगा जी एक्स से, इसका मतलब क्या कि वो एग्जैक्टली डिविजिबल होगा इससे भी और इससे भी। ये बात समझ में आ रही है, यानी कि इससे और इससे दोनों से अगर डिविजिबल है ये polynomial, तभी हम कहेंगे कि ये polynomial जो है एग्जैक्टली डिविजिबल है। तो ठीक है, हम लोग देख लेते हैं। तो x minus one is equal to zero, तो यहाँ से क्या मिल जाएगा, x बराबर क्या मिल जाएगा, वन मिल जाएगा, यानी कि x बराबर वन मिल जाएगा, यानी कि यहाँ से क्या पुट कर सकते हैं, f one is equal to क्या लिख सकते हैं यहाँ से, इस, इसमें एफ वन पुट करते हैं, तो एफ वन पुट करेंगे तो क्या होगा, टू वन का पावर फोर माइनस सिक्स वन का क्यूब प्लस थ्री वन का स्क्वायर Plus three into one minus two. Okay, इसको सॉल्व कीजिए, क्या मिल जाएगा ये two minus six plus three plus three minus two, यानी कि क्या मिल गया, तीन और तीन छः, प्लस का सिक्स माइनस का सिक्स कट जाएगा और two plus two minus two cut के क्या आ जाएगा, जीरो, यानी एफ वन क्या आ गया, जीरो आ गया। अब हमें ये वाला टर्म भी दिखा, इसका भी दिखाना होगा, यानी कि एफ टू पुट करके देखना होगा, यानी एफ टू अगर जब हम लोग पुट करेंगे तो क्या मिल जाएगा, टू इंटू टू का power four minus six into two का क्यूब, ठीक है, उसके बाद प्लस थ्री इंटू टू का square plus three into two minus two. Okay, तो ये सॉल्व कीजिए, यानी कितना आया ये थर्टी टू, ठीक है, समझ में आया ना। उसके बाद ये क्या आया, छक अड़तालीस प्लस बारह, ये कितना आया सिक्स माइनस दो, ओके, और आठ अड़तालीस, यानी कि कितना सोलह हो गया ना, सोलह ये हो गया, और यहाँ से देख लीजिए छः में से दो जाएगा चार, यानी कि सोलह माइनस सोलह क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, यानी एफ वन भी जीरो आ गया और एफ टू भी क्या आ गया, जीरो आ गया। हेंस कि एफ वन और एफ टू दोनों जीरो, यानी रिमाइंडर जब जीरो आ गया, इसका मतलब क्या है, इट इज डिविजिबल बाई ये वाला, ये क्या है, ये डिविजिबल है, ये वाला polynomial जो है डिविजिबल है इससे। बात क्लियरली समझ में आया, ठीक है, बस यही करना था हमें, इसी तरीके से करेंगे। अगर क्यूबिक polynomial दे दिया है तो उसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसको भी हम लोग सीख लेंगे, ठीक है। तो ऐसा कोई क्वेश्चन अभी आया नहीं है, अगर आएगा फैक्टराइजेशन वाले में आएगा तो हम लोग वहाँ पे उसको सीख लेंगे, ओके, ठीक है ना। तो यही सब questions आते हैं और दिमाग लगाने वाला यही सब क्वेश्चन था कि कहीं भी हमें बस इतना ध्यान रखना है कि लीनियर polynomial से अगर डिवाइड करते हैं तो हमारे को रिमाइंडर जीरो मिलता है, तो क्या होगा, वो फैक्टर होगा उसका, ओके। तो बस इतना ही ध्यान रखना है कि देख लिया। Thank you all of you.